नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों, यूपी ट्रिपल एस सी में जो lekhpal bharti परीक्षा का रिजल्ट आया है उसके बाद से थोड़ा सा असमंजस की स्थिति इसलिए बनी हुई है कि कुछ लोग उसी दिन से कहने लगे थे कि हम कोर्ट केस की शरण लेंगे, को-, कोर्ट केस में जाएंगे। लेकिन साथियों, सबसे बड़ी दिक्कत यह है, कोर्ट केस में चले तो जाओगे आप, कोर्ट में चले जाओगे, हाई कोर्ट में चले जाओगे आप, लेकिन सबूत क्या है आपके पास में? कोई सबूत नहीं है। लेकिन कुछ दिन पहले जब रिजल्ट नहीं आया था, उससे छः सात दिन पहले मैंने ये कहा था कि आपको इसके स्कोर कार्ड की, और इसके स्कोर कार्ड की नहीं, किसी भी भर्ती के स्कोर कार्ड की आपको डिमांड करनी चाहिए थी। और उसके, उस दिन के बाद लोगों ने इतना मतलब बात बनाई और इतनी मतलब इस प्रकार से भद्दी भद्दी बातें बोली कि स्कोर कार्ड से क्या लेना देना है। लेकिन स्कोर कार्ड का मतलब अब आपको समझ में आ रहा होगा, स्कोर कार्ड से आप भुगत रहे होगे। स्कोर कार्ड किसी भी भर्ती का जारी हो जाएगा तो उसमें फेरबदल नहीं होगा, लेकिन आपने वो चीज़ को इतना हल्के में ले लिया कि स्कोर कार्ड कुछ भी नहीं होता, कुछ मतलब नहीं उस चीज़ का। अगर साथियों अभी नहीं, ये lekhpal bharti छोड़ दो, अन्य भर्तियां भी जो होंगी, जैसे VDO है, मुख्य सेविका है, JE है, ASO है, जितनी भर्तियां हैं, अगर स्कोर कार्ड नहीं आएगा ना तो साथियों आप उनमें कुछ नहीं कर सकते। स्कोर कार्ड एक आपके लिए एक जरिया हो, हो सकता है कि उस भर्ती पारदर्शी तरीके से हो, ठीक है। इसलिए आपको अभी भी मौका है, कोई बड़ी बात नहीं है, अब ये lekhpal bharti हो गई हो जाने दो, लेकिन अन्य भर्तियों में आप स्कोर कार्ड की डिमांड कर सकते हो आयोग से, तो आयोग आपकी डिमांड को सुनेगा भी, ठीक है साथियों, क्योंकि जायज़ भी है, कोई आप अनैतिक काम नहीं कर रहे हो, कोई जिस वजह से आपको कोई दिक्कत होने लगेगी नहीं, आप उसे एक संवैधानिक तरीके से बात कर रहे हो कि आप हमारा स्कोर कार्ड दीजिए, हमारे नंबर कितने हैं वो तो हमको मालूम पड़े एटलीस्ट, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और साथियों मैं बता दूं आपको, मैंने उस दिन भी बताया था कि अगर ये lekhpal bharti है, इसके कोर्ट केस का जो बवाल हो रहा है कि इसमें कुछ होगा क्या, कुछ इसमें अड़चन आने वाली है इस भर्ती में, तो साथियों मैं फिर कह रहा हूँ इसमें कोई भी अड़चन नहीं आएगी, कोई कुछ भी कर ले कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि आपके पास कोई भी ऐसा कोई वो नहीं है, वो ठोस प्रूफ, क्या प्रूफ दिखाओगे बताओ। चलो आप ये बता दो मेरे को, अगर कोर्ट में जाओगे भी आपको क्या प्रूफ दिखाओगे कि ये भर्ती की कट ऑफ ज़्यादा चली गई, ये कोई प्रूफ है? आप खुद समझो, इस चीज़ का कोई प्रूफ नहीं है, ये कुछ नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो इस भर्ती में कोई भी अड़चन नहीं है, कुछ नहीं हो सकता। और कोर्ट केस की वजह से बहुत सारे लोग दिक्कत में हैं, वो बिल्कुल दिक्कत में ना रहें, इसमें कुछ नहीं होने वाला। जो हुआ सो हुआ, आप हम सब जानते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। और अगले आने वाली भर्तियों में, जैसे VDO की भर्ती है या मुख्य सेविका का रिजल्ट आने वाला है, ASO का रिजल्ट आने वाला है, JE का रिजल्ट आने वाला है, जूनियर असिस्टेंट का रिजल्ट आने वाला है, तो उन सब भर्तियों में डिमांड की जाए कि DV का रिजल्ट जैसे ही जारी हो उसी टाइम पे आपका स्कोर कार्ड आए, तो इसमें फिर झोल झाल बहुत कम होगा और उसमें झोल झाल की गुंजाइश नहीं बचेगी, आप ये मान लीजिए। तो साथियों प्लीज़ इसकी ज़रूर डिमांड करिए, आप मांग करिए, और ये आपकी मांग जायज़ है और तभी आपका कुछ हो सकता है। और लेकिन lekhpal की भर्ती की जहाँ तक बात है, इस भर्ती को भूल जाइए आप, इसका कुछ नहीं होगा। और कुछ दिन में, दस बारह दिन में इसके मतलब जिला डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट हो जाएगा, उसके बाद पंद्रह दिन बीस दिन में आपकी ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, ठीक है साथियों। तो इसमें ज़्यादा अब है नहीं कुछ भी, और बहुत सारे लोग डरे हुए हैं, और ऐसा तो है नहीं कि हंड्रेड परसेंट उसमें घुस गए, मतलब इस प्रकार से कि कोई भी व्यक्ति बिना पैसे वाला नहीं घुसा है। ये तो आपका कहना ही बेकार है। अब मैं भी हूँ इस भर्ती में, तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि मैं भी पैसे दे के घुसा हूँ उसमें। तो आप समझ सकते हो, ऐसी बातें करना उचित नहीं है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कुछ लोग गए हैं, इस बात को हम भी डिनाई नहीं कर रहे हैं। और मैं पहले भी बहुत पहले भी कहा था और आज फिर कह रहा हूँ कि इस भर्ती की कट ऑफ, जो जनरल कट ऑफ है तिरासी, ये किसी के हलक से नहीं उतरेगी। ये बात मैं भी मानना हूँ और आप भी जानते हो इस चीज़ के लिए। ये गलत हुआ है जनरल वालों के लिए, O B C, S, E W S के लिए ये थोड़ा सा गड़बड़ है। ठीक है साथियों, इस चीज़ के बारे में आप सोचना बंद करो। जो नेक्स्ट भर्तियां हैं आ रही हैं उनकी तैयारी करो और स्कोर कार्ड की ज़रूर डिमांड करो, जिससे आपकी भर्तियां पारदर्शी तरीके से हो सकें। अगली बात करते हैं साथियों, जैसा मैंने वीडियो में बताया था तो बहुत सारे छात्रों ने ये कहा था कि हम सात तारीख को जाएंगे, कोई छः तारीख को बोल रहा था, कोई आठ को, कोई नौ को। तो एक पक्की जो डेट है वो है आठ तारीख। अब जितने भी वीडियो के साथी हैं वो आठ तारीख को पिकअप भवन पहुँचें, अपनी मांग पुरजोर तरीके से रखें। और ये बात साथी आश्वस्त कर दूं आपको कि इस भर्ती का रिजल्ट भी बहुत जल्दी आपके समक्ष होगा, एक खुशखबरी मिलने वाली है। और कम से कम पाँच से लेकर छः हज़ार बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा डीबी के लिए, ठीक है, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, ठीक है। तो आपको आठ तारीख को अच्छी खासी संख्या में जाना है। अब देखो दस पाँच लोग जाओ तो मत जाना, कोई मतलब नहीं है उस चीज़ का। दो चार लोग चले गए तो कुछ फ़र्क थोड़ी ना पड़ेगा, किसी ना किसी को फ़र्क पड़ेगा, ना आयोग के अध्यक्ष जी मिलेंगे, ना कोई संबंधित अधिकारी मिलेगा। बार बार मैं कहता हूँ इस चीज़ के बारे में, आपको अगर protest करना है तो बढ़िया वाला protest करना, जिससे आपकी बात वहाँ तक पहुँच सके जहाँ तक आप पहुँचाना चाहते हो। और साथियों, इसमें मैंने बता दिया था आपको कि VDO DV के रिजल्ट में ज़्यादा समय नहीं है, आपका रिजल्ट बहुत जल्दी आपके समक्ष प्रस्तुत हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपका DV भी स्टार्ट हो जाएगा। और ये अगर मार्च में अगर आचार संहिता लगती है तो इसकी भी ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल जाएगी वीडियो वालों की, ठीक है साथियों। तो आप इस बात से भी आश्वस्त रहिए कि आपका बहुत ज़्यादा काम नहीं है इसमें, आपको बहुत जल्द इसका भी DV का रिजल्ट मिलेगा। मुख्य सेविका की जहाँ तक बात है साथियों, मुख्य सेविका में भी अच्छी खासी पोस्ट है छब्बीस सौ तिरानवे। अब देखो मुख्य सेविका में क्या है कि जो रिवाइज उत्तर कुंजी अभी तक जारी नहीं हुई, तो साथियों इतना समय क्यों लग रहा है रिवाइज उत्तर कुंजी में? तो रिवाइज उत्तर कुंजी इसकी जारी होने वाली है। अब इसमें आप इस हफ्ते हो जाए, इस हफ्ते में तो दो दिन बचे हैं और अगले हफ्ते तो निश्चित तौर पर आपकी रिवाइज उत्तर कुंजी आ जाएगी। उसके बाद DV के रिजल्ट की बात करें तो फरवरी के फर्स्ट वीक तक इसका रिजल्ट आ सकता है और आने की उम्मीद रहेगी, क्योंकि इसके जो रिजल्ट है उसको लाइन से लगे पड़े हैं। देखो रिजल्ट कौन सा, ASO का रिजल्ट आना है आपका, वो भी आ जाएगा। JE का रिजल्ट आना है, जूनियर इंजीनियर दो हज़ार अठारह वाला, वो भी आ जाएगा। और एक रिजल्ट तुम्हारा मंडी इंस्पेक्टर का है और तुम्हारा मुख्य सेविका का, तो थोड़ा सा फरवरी के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में आ जाएगा। और तुम्हारा वीडियो वाला DV का रिजल्ट आपका जल्द आ जाएगा जनवरी में, उसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, छब्बीस जनवरी से पहले ही आ जाए ऐसा भी हो सकता है, ठीक। और साथियों एक बड़ी विचित्र बात है कि जो भर्तियाँ बाद में हुई उनके रिजल्ट पहले आ गए, लेकिन कुछ ऐसी भी भर्तियाँ हैं जिनकी प्रोसेस पहले थी और सात सात साल हो गई। लगाओ 2016 की भर्ती है, अब 2024 चल रहा है, कितनी वर्ष हो गई, सोलह आठ वर्ष हो गई, आठ वर्ष गुजर गए और उसमें अभी तक भर्ती का नामो निशान नहीं है, कुछ हो नहीं पा रहा है। कौन सी भर्तियाँ हैं? अब एक मान लो आपको, एक तो एस ओ दो हज़ार उन्नीस की भर्ती है जिसके लिए अनवरत धरना चल रहा है कि जब तक रिजल्ट नहीं आएगा धरना प्रदर्शन खत्म नहीं किया जाएगा, जो इको गार्डन में चल रहा है लखनऊ में, वो तो आपको मालूम है, वो 2019 वाली भर्ती है। एक भर्ती एसओ की और है जो 2016 की है, जिसका इंटरव्यू होना बाकी है, लेकिन इंटरव्यू नहीं हो सका आज तक, वो वाली भर्ती है। क्यों नहीं कराता है आयोग, पता नहीं चल रहा है आयोग का, क्योंकि इतनी पुरानी भर्तियाँ क्यों नहीं मतलब उसको ट्रैक पे लेता है, इनको निपटाता क्यों नहीं है बैकलॉग को, और बार बार अपने बयानों से मुँह कर जाता है। और जैसे पहले बयान दिया था कि दिसंबर तक करा देंगे, फिर दिया था फरवरी तक करा देंगे, फरवरी तक भी अब कोई दिख नहीं रहा है मेरे को, तो हो पाएगा नहीं हो पाएगा। और इसी प्रकार से एक भर्ती है साथियों कमांड टेक्निकल 2016 की, ये भी भर्ती कब पूरी होगी? तो आयोग को ये सोचना चाहिए कि जो पुरानी भर्तियां हैं इनको निपटाया जाए, जितनी भर्तियां हैं। देखो PET 2022 तक की जितनी भी भर्तियां हुई हैं, मतलब पे-, पेट नहीं होता था उससे पहले की या पेट से भी जितनी भर्तियां हैं सबके रिजल्ट वगैरह क्लियर किए जाएं, और जिससे PET 2023 की जो नोटिफिकेशन वगैरह आए समय से उनकी परीक्षा हो, रिजल्ट आए और बच्चों को खुशखबरियाँ मिले। सीधी बात यह है। लेकिन पता नहीं आयोग किस किस्म का आयोग है, समझ में नहीं आती है। वो पुरानी भर्तियों को अटकाए रहता है, नई भर्तियों के नोटिफिकेशन निकलते रहते हैं। अब देखो इसी क्रम में आपको नोटिफिकेशन इस महीने बीस से छब्बीस जनवरी से पहले तुम्हारा AGT का नोटिफिकेशन और जे का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। देखो नोटिफिकेशन निकल जाएंगे, क्या उसका नोटिफिकेशन निकलने के बाद उसकी परीक्षा हो जाएंगी? बिल्कुल नहीं होंगी परीक्षाएं, आप ये समझते हो। और क-, जैसे ही तुम्हारा वो जैसे चुनाव होता है तब तो थोड़ा प्रेशर हो जाता है उन पर, चुनाव नहीं होता उसके बाद कोई प्रेशर ही नहीं, आराम से चल रहा, चलने दो काम। अब देखो 2016 की भर्ती है कंबाइंड टेक्निकल की, एसओ की, अब इनका कुछ हो ही नहीं रहा है। अब देखो यही तो सबसे बड़ी समस्या है। तो भर्तियाँ हम नहीं कह रहे कि 2019 की भर्ती करा रहे हो, 20 के पेपर, 22 में पेपर हो रहा है, उसका रिजल्ट बिल्कुल दो, जल्दी से जल्दी दो। और इसके लिए एक गाइडलाइन बनाओ, एक रूल बनाओ, एक स-, सरकारी कानून लाए कि कम से कम एक साल में तो सब चीज़ प्रोसेस क्लियर करके दो ना। पर प्री दो, मेंस दिलवाओ, चाहे इंटरव्यू DV सब कुछ कराओ, एक साल के अंदर ज्वाइनिंग दे दो बच्चे को, इतना ही को होना चाहिए। अगर सात सात साल आठ आठ साल बच्चे का भविष्य बेकार करोगे तो दूसरी भर्ती के लायक रहेगा क्या वो? और ये बात मान लेना कि बच्चा कोई भी छात्र छात्रा हो, जब मेहनत करता है तो आस होती है कि इस भर्ती में होने वाला है। अब इसी प्रकार से lekhpal भर्ती में उनकी उम्मीद जो टूटी है वो क्या जुड़ पाई? तो आयोग को ही सोचना चाहिए, उसके लिए एक थोड़ा सा बैकअप प्लान भी होना चाहिए। अगर कट ऑफ हाई गई या कुछ भी गया, उसके लिए कंपनसेट करो ना थोड़ा सा, और नई भर्ती लाओ और उसके लिए पेपर जल्दी कराओ, तो थोड़ा सा माइंड डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा उसका। तो आपको भी सोचना चाहिए, आयोग को और सरकार को भी सोचना चाहिए। तो साथियों इस वीडियो में ये बात करनी थी। दूसरा, कोर्ट केस में अब कुछ नहीं होगा साथियों, या फालतू में इस चीज़ के चक-, अड़चन में चक्कर में ना पड़े। मैं पहले कहा था कि कुछ लोग ऐसे हैं वो पैसा बनाना जानते हैं किसी भी चीज़ से, तो कुछ लोग अभी भी मतलब इस प्रकार की बातें करेंगे तो करते रहें, बातों से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपका स्वेच्छा है, आप कैसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हो ये आप जानो, लेकिन मेरा काम है समझाना, मैंने आपको समझा दिया, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वीडियो का रिजल्ट आने वाला है 26 जनवरी से पहले, मुख्य सेविका की रिवाइज तरकिंजी आ जाएगी, 20 तारीख तक तो आ जानी ही चाहिए। उसके बाद सेकंड वीक तक फरवरी के इसका DV result भी आ जाना चाहिए। और ASO 2016 और कंबाइंड टेक्निकल 2016 इनके बारे में आयोग जरूर विचार करे जिससे इन छात्रों को भी कुछ फ़ायदा हो सके। ठीक है साथियों, तो ये रहा वीडियो। वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ठीक है साथियों, धन्यवाद।